क्या आप भी देश और दुनिया की खबरों से रह जाते हैं बेखबर? तो सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे HT news channel को और बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिएगा।
आज हम लोगों ने Navarang Congress पार्टी का Telangana में आगाज़ किया है। हमारे नेशनल प्रेसिडेंट शेख जलील साहब और हमारे Telangana स्टेट इंचार्ज बाबर साहब और मैं उन्हीं की दोनों की जुस्तजू से एक आवाज़ लगाने के लिए Telangana में Telangana की प्रतिष्ठा हासिल की है और पूरे Telangana में इलेक्शन लड़ाने की कोशिश कर रहा हूं। आज हमने 15 सीटों का हमने ऐलान किया है और भी 24 घंटे के अंदर करीब करीब हम 60 सीटों तक हम पहुंच जाएंगे लड़ाने के लिए। और ये आवाज़ें वहां से आएगी Navarang Congress की, जो Congress पार्टी ने लोगों के साथ जुल्म किया है वो जुल्म को हटाएगी। और जो बड़े बड़े वादे कर रहे हैं, बड़ी बड़ी गारंटियां ला रहे हैं, अरे हम बोल रहे हैं कि भीख नहीं चाहिए साहब, किसी को आपकी भीख नहीं चाहिए, हमको पॉलिटिकली हक चाहिए, हमको असेंबली में जाने के रास्ते चाहिए, हमको पार्लियामेंट में जाने के रास्ते चाहिए। माइनॉरिटी को, SC ST को, OBC को, जो गरीब तबके हैं उन लोगों को भी असेंबली में और पार्लियामेंट में भेजा जाना चाहिए और भेजने का काम नवरंग पार्टी करेगी। और जो काम जो बड़ी बड़ी वादे कर रहे हैं, बड़े बड़े बातें कर रहे हैं, उन लोगों को हम ये सबक सिखाने का काम करेंगे। आगे आप खुद देखेंगे कि क्या Navarang Congress पार्टी अब ये एक मुट्ठी भर नहीं है, ये एक फौलादी सीने लेकर के चल रही है और नवरंग पार्टी एक जनसेना के जैसा चलकर बताएगी। जय हिंद, जय नवरंग Congress.
मोहतरम बुजुर्गों और दोस्तों, माँ बहनों, Navarang Congress पार्टी Telangana में 2023 इलेक्शन में लड़ रही और SC ST BC minority लोग सब एक कर होकर MD Kalimuddin के अध्यक्षता में हमारी Navarang Congress पार्टी 119 असेंबली को लड़ने के बाद जीतने की कोशिश कर दिए और Congress साल 27 साल में कुछ भी हासिल नहीं किया और Telangana अलग होने के बाद जो मुसलमानों को इतना नुकसान हुआ, स्वातंत्र समरयुद्ध के बाद अभी तक उतना नुकसान नहीं हुआ। इसीलिए हम दरखास्त करते हैं और मुसलमान भाइयों और बहनों और SC ST BC minority लोगों के साथ में हर कैंडिडेट एक MLA बनना, एक MP बनना, इसीलिए हम Navarang Congress पार्टी से बी फॉर्म देने के लिए Telangana है MD Kalimuddin और बाबर शेख साहिब के सिलसिले में Navarang Congress पार्टी हम हिस्सा लेंगे जरूर। हम मुसलमानों पर जो जुल्म किया वो जुल्म को रोकने के लिए MD Kalimuddin साहब को साथ लेके चलने के लिए हम Navarang Congress पार्टी से दरखास्त करते हैं। जय हिंद।
मैं डॉक्टर बाबर शेख, Telangana state का जो है सो इंचार्ज Navarang Congress पार्टी। मैं Telangana के अवाम से <clears throat> ये अपील करता हूँ, ये रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप 77 साल में, 77 इयर्स में हिंदुस्तान आज़ाद होकर 77 साल हुए, आप ये जायज़ा या मुहासबा कर लीजिए कि आपने क्या खोया क्या पाया। ख़ास तौर से मुस्लिम अवाम को, मुस्लिम तबके को ये मैं दावत फ़िक्र दे रहा हूँ, ये सोचने के लिए बोल रहा हूँ कि आप ये सोचिए कि 15 अगस्त 1947 को हिंदुस्तान आज़ाद हुआ, 77 साल हो गए। 77 साल में आपने क्या खोया क्या पाया। और आप अगर अपना चेहरा देखेंगे आईने में तो आप जो है सो सिर्फ और सिर्फ बैकवर्डनेस में पड़े हुए और बैकवर्ड क्लासेस से भी बैकवर्ड होके रह गए हैं, क्योंकि आपको Congress ने सचर कमेटी और रंगानाथ मिश्रा कमीशन की रिपोर्ट के तहत आपको जो है सो Congress ने आईना दिखाया। इसके बाद जो है सो सुधीर कमेटी के जरिए बीआरएस पार्टी यानी टीआरएस पार्टी ने एक जो है सो आईना जो है सो सुधीर कमेटी के जरिए दिखाया। वो दिखाने के बाद आप ये क्यों नहीं सोचते कि आप अब तक क्या खोए और क्या पाए। तो लिहाजा मेरी रिक्वेस्ट है, तमाम लोगों से मेरी अपील है कि भाइयों, आज Navarang Congress पार्टी 119 सीट पे जो है सो यहाँ पे लड़ाने की कोशिश कर रही है। उस कोशिश में आप हमारा साथ दीजिए, हमारी ताकत बनिए और हमारे सीट्स आने के लिए हमारी मदद कीजिए। आप मदद करने के बाद आपको बाज़ाब्ता आपका जो बैकवर्डनेस है, आपकी गुर्बत है, आज गली गली में जो है सो गुर्बत है, वो गुर्बत को हम दूर करने की कोशिश करेंगे। Navarang Congress पार्टी के हमारे ऑल India के नेशनल सदर जलील शेख जलील साहब भी यहाँ पे आए हुए हैं और हमारे स्टेट के प्रेसिडेंट जो हाल ही में मोहम्मद कलीमुद्दीन साहब है, वो जो है सो उनको सदर बनाया गया स्टेट का। वो Congress पार्टी में 27 साल से मुसलसल मेहनत किए और उनके साथ एक मुसलमान है बोल के नाइंसाफी करते हुए उनको टिकट नहीं दिया गया। ये फिरका परस्ती न सिर्फ बीजेपी और आरएसएस के पास है, बल्कि Congress में भी फिरका परस्ती है, टीआरएस में भी फिरका परस्ती है। ये भी कम्युनल फीलिंग रखने वाले पार्टियां हैं। लिहाजा ऐसे पार्टियों को आप दूर करिए। हम हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई को ये साथ लेके चलने की बात करते हैं। हम एक बाग समझते हैं, एक चमन समझते हैं। गंगा जमनी तहजीब पे जो है सो हम अमल करने वाले लोग हैं, गंगा जमनी तहजीब को हम मानने वाले लोग हैं। लिहाजा आप हमारे साथ जुड़ जाइए, हमारे साथ आ जाइए। हम जो है सो जब Navarang Congress पार्टी के कुछ एमएलए भी अगर आएंगे तो ऐवानों में हम अवाम के लिए, आपके लिए लड़ेंगे, आपका हक दिलाएंगे। क्योंकि डेमोक्रेसी है इस मुल्क में, जमहूरियत है, जमहूरियत में बराबर लड़ने का हक है और लड़ना भी चाहिए। खुदा हाफिज, जय हिंद।